वाहिगुरुजी का खालसा वाहिगुरुजी की फत्य हे साधा विर्षा की है साधा विर्षा है मानस की जात सबे एक पहचान बो गुर्मत विच अखोती जात पातनू कोई था नहीं साड़ा विर्साता है जातना पातना दी मनुवादी सोच तो उपर ओठ के जान हो जोत न पूछो जाती आगे जातना हे दे तार्नी बाण के फकड जाती फकड नाओ सबना जीया इका अचाओ दे असूलनू अपनाओन अते लुकाए दे कनना विचवी इस असलियतनू पॉना की जातना पातनी नफरत दी पांड तुसी फजूल चुकी होई है जद की असलियत कुछ होर है असलियत है अवल अल्लह नूर उपाया कुद्रत के सब बंदे एक नूर ते सब जग उपजिया कौन पले को मंदे लोगा परम न पूलो हो पाई खालक खलक खलक में खालक पूर्रे हो सरब थाई जातना दिया वंडियां पाके आपने आपनू सरब स्रेष्ट कहलोन वाले ब्रामना नूता बाबा कबीर जी ने हेट लिखे शब्दा द्वारा पोछ कीती सी जो तू ब्राहमन ब्राहमनी जाया तो आन बाट काहे नहीं आया तुम कत ब्राहमन हम कत सूद हम कत लोहु तुम कत दूद कहो कबीर जो ब्रहम भी चारे सो ब्रहमन कहियत है हमारे अज आपां सत्गुरां दे उपदेश नू पोल के असलियत तों कोहां दूर जा चुके हां जिस जात पात दे चक्कर विच्चों सत्गुरु जी ने सानू कड़े आसी उससे जाता पाता दी दालदल विच असी मुड़ फस गए हां आपां जाता पाता दी छट लाहोन दी था इसनू होर पारा कर लिया है जातना बिरादरियां ने ना उत्ते असी गुरु करादी उसारी करके जात बिरादरी दियां वलगणा होर सोडियां कर लिया हन जो बहुत ही खतरनाक रुजान बनदा जा रहा है आज लोड है दशमेश पिता जी दे नारे मानस की जात सब एक पहचान बो नूँ खुद असली जामा है पहनाईए अते लुकाई नू इस मारग उत्ते तोरन रई प्रेड़ना देए तद ही असी आपने विर्से नाल जुड सकांगे वाहिगुरु जी का खलसा वाहिगुरु जी की फते है